नमस्कार, स्वागत है आप सभी का इंडिया वॉइस में। मैं हूँ आपके साथ SuneelChauhan। सीएम योगी ने रायबरेली की घटना पर शोक जताया है। तालाब में डूबने से जानहानि पर शोक व्यक्त किया। ये खबर आपके साथ हम साझा कर रहे हैं। सीएम योगी ने शोक जाहिर किया है। सीएम योगी ने रायबरेली की घटना पर शोक जताया है। मृतकों के परिजनों को चार चार लाख रुपए की सहायता राशि देने की बात की है। शोक संतप्त परिजनों के प्रति संवेदना व्यक्त की है सीएम योगी आदित्यनाथ ने। तो आपको बता दें, तालाब में डूबते वक्त इनकी मौत हो गई थी और शोक संतप्त परिजनों के प्रति अपनी संवेदनाओं को व्यक्त किया। चार चार लाख रुपए सहायता राशि देने का ऐलान किया है। तालाब में डूबने से जानहानि का शोक व्यक्त किया। तो सीएम योगी ने रायबरेली की घटना पर शोक जताया है। उन्होंने कहा कि दिवंगतों के परिजनों को चार चार लाख रुपए की सहायता राशि दी जाएगी। सीएम योगी ने ट्वीट किया है और उनके परिवार के प्रति गहरी संवेदनाएँ व्यक्त की हैं। संतप्त परिजनों के प्रति संवेदना व्यक्त करता हूँ। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी शनिवार को तेलंगाना पहुँचे। यहाँ उन्होंने वारंगल में भद्रकाली मंदिर में पूजा की। इसके बाद गाय को चारा खिलाया। इसके बाद उन्होंने इकसठ सौ करोड़ रुपए की योजनाओं का उद्घाटन, शिलान्यास किया। इसमें हाईवे से लेकर रेलवे तक के प्रोजेक्ट शामिल हैं। इसके अलावा पीएम ने वारंगल में जनसभा को संबोधित करते हुए कहा कि तेलंगाना सरकार ने केंद्र सरकार को हमेशा गाली दी है, ये जनता को धोखा देते हैं। केसीआर मतलब सबसे भ्रष्ट सरकार। अब तो दिल्ली तक इनके भ्रष्टाचार के तार फैल गए हैं। मोदी ने आगे कहा कि हम पहले दो राज्य या दो देशों की सरकारों की बीच विकास से जुड़े समझौतों की खबरें सुनते थे। ऐसा पहली बार हुआ जब दो राजनीतिक दलों और दो राज्य सरकारों के बीच भ्रष्टाचार की डील के आरोप लगे हैं।
2014 में तेलंगाना के लिए जो रेल बजट था, आज उसका 17 गुना 17 टाइम अधिक रेल बजट तेलंगाना के पास है। भाजपा का लक्ष्य यही है, तेलंगाना विकसित बने, तेलंगाना भारत को विकसित बनाए। केसीआर सरकार यानी सबसे भ्रष्ट सरकार। देखिए खेल, अब तो दिल्ली तक इनके भ्रष्टाचार के तार फैल गए हैं। यहाँ की सरकार अच्छी तरह जानती है कि पिछले नौ साल में उसने तेलंगाना के लोगों को सिर्फ और सिर्फ धोखा दिया है। उसने राज्य में एक के बाद एक भर्ती घोटाले करके यहाँ के युवाओं के साथ विश्वासघात किया है। ये बीजेपी की केंद्र सरकार है जिसने तेलंगाना की ग्राम पंचायतों को बारह हजार करोड़ रुपए से ज्यादा सीधा देने का सुनिश्चित किया है। इन सभी प्रयासों का लाभ यहाँ के किसानों को होगा, हमारे कॉटन ग्रोवर किसानों को होगा।
यूपी में योगी आदित्यनाथ की सरकार रोजगार को लेकर काम में लगी है। इसी के तहत आज सीएम योगी ने आरक्षियों को नियुक्ति पत्र बांटे। उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती और प्रोन्नति बोर्ड द्वारा कुशल खिलाड़ी कोर्ट में चयनित 2027 आरक्षियों को सीएम योगी आदित्यनाथ ने नियुक्ति पत्र वितरित किए हैं।
मंत्री मोदी जी के नेतृत्व में, उनके मार्गदर्शन में आज पूरे देश के अंदर एक नई स्वस्थ प्रतिस्पर्धा प्रारंभ हुई है। खेल और खेलकूद की गतिविधियों के प्रति युवाओं के मन में एक नया जज्बा देखने को मिला है। उन्हें स्पोर्ट्स किट उपलब्ध कराए जा रहे हैं। अब तक पैंसठ हजार स्पोर्ट्स किट युवक मंगल दल और महिला मंगल दल को प्रदेश भर में उपलब्ध करवाए गए हैं। खिलाड़ियों की सुविधाओं को बढ़ाने का कार्य किया जा रहा है। हर स्तर पर उन्हें प्रोत्साहित किया जा रहा है। यानी वह समाज के लिए खेलता है, अपने प्रदेश के लिए खेलता है, अपने देश के लिए खेलता है। और इसलिए इन सब की भी सहभागिता इनके साथ हो सके, इस दृष्टि से हम लोगों ने यहां पर कार्मिक विभाग के शासनादेश में संशोधन किया और नियुक्ति की प्रक्रिया को आसान बनाया। और मुझे प्रसन्नता है कि अब तक की उत्तर प्रदेश पुलिस बल की सबसे बड़ी नियुक्ति है जिसमें खिलाड़ियों को हम एक साथ नियुक्ति।
आगामी लोकसभा चुनाव 2024 को देखते हुए सभी राजनीतिक दलों ने अपनी सक्रियता बढ़ा दी है। बीजेपी और कांग्रेस ने तो अपने प्रचार प्रसार में तेजी कर दी है, तो वहीं दूसरी ओर विपक्ष बीजेपी को हराने के लिए एकजुट हो गए हैं। पटना में विपक्ष की बैठक हुई, जिसमें बसपा ने इस बैठक से अपने को दूर रखा। इतना ही नहीं, इस बार बार बसपा ने विपक्ष को समर्थन देने से इनकार कर दिया। आगामी लोकसभा चुनाव को देखते हुए बसपा प्रमुख मायावती ने दिल्ली में पार्टी के दिग्गज नेताओं के साथ बैठक की। इस बैठक के दौरान तैयारियों और पार्टी की रणनीतियों पर चर्चा की गई। बैठक में पंजाब, हरियाणा और चंडीगढ़ इकाइयों के नेता मौजूद रहे। मायावती ने उत्तर प्रदेश में स्थानीय निकाय चुनाव में हार के बाद पार्टी के साथ मई में बैठक की थी, जिसमें यूपी के पार्टी पदाधिकारी मौजूद थे। इस दौरान पार्टी की चुनौतियों और रणनीतियों पर अमल करने के साथ ही कई मुद्दों पर चर्चा हुई थी। लेकिन एक बार फिर शनिवार को दिल्ली में पार्टी की बैठक हुई। मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी लगता शिक्षकों को नए नए तरीके की सौगात देते हुए दिखाई दे रहे हैं। ऐसे में देवभूमि उत्तराखंड विश्वविद्यालय छात्र छात्राओं के लिए अलग अलग कैंपेनिंग करता दिखाई दे रहा है। लखनऊ में शनिवार को उत्तराखंड विश्वविद्यालय की वाइस चांसलर ने दो दिवसीय कार्यक्रम किया। इस कार्यक्रम में कई छात्र छात्राओं ने हिस्सा लिया। ये कार्यक्रम लखनऊ के उत्तराखंड भवन में किया गया। इस कार्यक्रम के दौरान वाइस चांसलर ने बताया कि देवभूमि उत्तराखंड विश्वविद्यालय एक ऐतिहासिक विश्वविद्यालय है, जिसका 18 साल से ऐतिहासिक इतिहास रहा है। आज के समय में उत्तराखंड विश्वविद्यालय में दस हजार से अधिक छात्र छात्राएँ उत्तराखंड विश्वविद्यालय में पढ़ाई कर रहे हैं। वहीं इंडिया वॉइस ने देवभूमि उत्तराखंड विश्वविद्यालय की वाइस चांसलर डॉक्टर प्रीति कोठियाल से खास बातचीत की। इस बातचीत के दौरान वाइस चांसलर का डॉक्टर प्रीति कोठियाल ने क्या कुछ कहा, आइए आपको सुनाते हैं।
उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी लगातार शिक्षा को बढ़ावा दे रहे हैं और लगातार शिक्षा क्षेत्र में काम करते दिखाई दे रहे हैं। यही वजह है कि उत्तराखंड में लगातार शिक्षा के लिए अलग-अलग कैंपेनिंग चलाई जा रही है। हमारे साथ बातचीत करने के लिए हैं उत्तराखंड यूनिवर्सिटी की वाइस चांसलर, उनसे बात करते हैं और उनसे जानते हैं कि लखनऊ में किस तरीके से कैंपेनिंग चलाई जा रही है, शिक्षा को किस तरीके से आगे बढ़ाया जा रहा है उत्तराखंड देवभूमि में। मैम, इंडिया वॉइस में पहले तो आपका बहुत-बहुत स्वागत है। किस तरीके से ये कैंपेनिंग चलाई जा रही है और क्या सबसे खास है शिक्षा के क्षेत्र में?
मैं सर्वप्रथम तो आप सभी को देवभूमि उत्तराखंड यूनिवर्सिटी की तरफ से अभिवादन अभिवादन देती हूँ। देवभूमि उत्तराखंड विश्वविद्यालय देहरादून का एक मैं कहूँगी इमर्जिंग विश्वविद्यालय है, जिसका करीब 18 साल का टोटल एकेडमिक एक्सेलेंस में नाम रहा है। हमारा जो विश्वविद्यालय है वो करीब 42 एकर्स एक बहुत ही सीरीन, पिक्चरेस्क और ग्रीन एरिया में फैला हुआ है। आ, हम सस्टेनेबल डेवलपमेंट की बात भी करते हैं और सस्टेनेबल डेवलपमेंट पे बहुत काम भी करते हैं, जहां हमारे विद्यार्थियों को, जो United Nations sustainable development goals हैं या जो भारत सरकार के जो उद्देश्य और लक्ष्य हैं सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स के बारे में, उन सबको हम पूरा करने का पूरा का पूरा अपना उद्देश्य और अपना जो लक्ष्य है वो पूरा करने की कोशिश करते हैं। 120 प्रोग्राम हम ऑफर कर रहे हैं। आज के समय में हमारे कैंपस में करीब करीब दस हज़ार छात्र और छात्राएँ पढ़ रहे हैं। करीब साढ़े छः सौ स्ट्रॉन्ग जो मैं कहूँगी फैकल्टीज़ की हमारी टीम है, जो कि बच्चों को एक नए युग की तरफ और नए तरह के जो जॉब अपॉर्चुनिटीज़ हैं उनकी तरफ प्रेरित कर रही है, उनकी तरफ जाने के लिए उनको तैयार कर रही है। जब मैं कहती हूँ नए युग के नए तरह के जॉब अपॉर्चुनिटीज़, तो आप सभी इस बात को मानेंगे कि ये जो मिलेनियम है, जो अभी ये जो मिलेनियल स्टूडेंट्स हैं और जो मिलेनियम है, इसमें जो कार्य क्षेत्र है वो बहुत बदल चुका है, टेक्नोलॉजी ड्रिवन है और आज जो कॉर्पोरेट हाउसेज हैं, जो डिफरेंट कंपनीज हैं, मल्टीनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस हैं, वो उस तरह के आई वुड से उस तरह के स्टूडेंट्स को, उस तरह के प्रोफेशनल्स को ढूंढ रही हैं जो कि एक नए युग में भारतवर्ष को और पूरे देश को आगे ले, पूरे विश्व को आगे ले, ले जा सकें। आप बात करें आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की, आप बात करें मशीन लर्निंग की, तो ये सारी की सारी चीज़ें जो हैं वो एक नए युग को वेलकम कर रही हैं और उसके लिए हमें बच्चों को एक अलग तरीके से तैयार करना है। और इस तैयारी में देवभूमि उत्तराखंड यूनिवर्सिटी जो है वो बिल्कुल भी पीछे नहीं है, आगे है। और ये सब देखते हुए हम ये चाहते हैं कि हमें जो टीचर्स मिले, जो अध्यापक मिले, वो पूरे के पूरे भारतवर्ष से जो बेस्ट टैलेंट है वो हम अपने विश्वविद्यालय में ला सकें देहरादून उत्तराखंड में। और इसके लिए हम जगह-जगह अपने वॉक इन इंटरव्यूज़ करवा रहे हैं, जगह-जगह अपने you know recruitment camps organise कर रहे हैं भारतवर्ष में। हम लखनऊ में पहुंचे हुए हैं जहां पे हमारा ये बहुत सक्सेसफुल रिक्रूटमेंट कैंप चल रहा है, जहां हमें डिफरेंट फील्ड के बहुत बढ़िया टैलेंट मिल रहा है और जिससे मुझे पूरी की पूरी उम्मीद है कि जो हमारे विद्यार्थी हैं देहरादून उत्तराखंड के, उनको इस टैलेंट से डेफिनेटली एक बहुत अच्छा आ, मैं कहूँगी कि आगे बढ़ने का एक ध्येय मिलेगा और बहुत अच्छी एक उनकी एक होलिस्टिक डेवलपमेंट, एक सर्वांगीण विकास होगा। देवभूमि उत्तराखंड यूनिवर्सिटी, मैं अगर जो कहना चाहूँ तो हमारा मोटो जो है वो है सिद्धिर्भवति कर्मजा, that is success comes through hard work. और हमारा हार्ड वर्क ही है जो हमें आगे अपने सक्सेस की तरफ और सक्सेस के पिनाकल की तरफ लेके जाएगा। और स्टूडेंट्स का अगर जो हमने एक होलिस्टिक डेवलपमेंट करना है और अगर जो हमने भारत सरकार की जो नई शिक्षा नीति है उसको लेके आगे बढ़ना है, तो हमें ये ध्यान रखना है कि हमारे स्टूडेंट्स को हम experiential learning, skill based learning provide करें। और उसके लिए अगेन मैं फिर से कहूँगी कि हमें बेस्ट टैलेंट चाहिए जो कि हमारे स्टूडेंट्स को एक एक्सपीरियंशियल लर्निंग की तरफ ले जाए। लखनऊ में जो हमारी रिक्रूटमेंट कैंप्स और ड्राइव्स रही हैं अभी, उसमें हमने यहाँ के जो लीडिंग न्यूज़पेपर्स हैं नेशनल एंड लोकल, उसमें हमने एडवर्टाइज़ किया था। एंड दो दिन का हमारा ये रिक्रूटमेंट कैंप है जिसमें हमें बहुत अच्छा मैं कहूँगी कि सक्सेसफुल हमें एक रिजल्ट मिला है। बहुत सारे टैलेंटेड लोग हमारे आए हैं।
बहुत बहुत धन्यवाद। ये थी देवभूमि उत्तराखंड यूनिवर्सिटी की वाइस चांसलर प्रीति जी, जिनका कहना है कि शिक्षा के क्षेत्र में लगातार देवभूमि यूनिवर्सिटी काम करती दिखाई दे रही। लखनऊ से आशीष कुमार वर्मा, इंडिया वॉइस।
और फिलहाल इस bulletin में इतना ही। बाकी खबरों के लिए आप बने रहिए इंडिया वॉइस के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।